कॉरोना वाइरस का संक्रमर्ड जहां विश्वी भर के लिए आफ़त बन कर आया है वहीं बिहार के एक परिवार के लिए बरडान साबिस हुआ है दरसल बिहार के छप्रा में पिछले 7 साल से लापता हुए एक व्यक्ति को उसके परिवार से मिलने का मौका मिला है कोरोना के चलते उत्तर प्रदेश में फसाप पैगा मित्रसेन गाउं का ये शक्स साथ साल बाद अपने परिवार के पास वापस लोटा है खबरों के मताविक गाउं के बाबुलाल दास का बेटा अजय कुमार साथ साल पहले अचानक लापता हो क्या था परिवार ने तीन साल ठूडा लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला तो परिवार ने उसे मृत मान लिया और तलाश बंद कर दी खबरों के मताविक सोमवार को यूपी पुलिस अचानक एक यूवक को लेकर बेल्दी थाना पहुंची वहां से जानकारी मिली कि अजय पैगा मित्रसेन गाओं का है फिर अजय को लेकर पुलिस पैगा पहुंची अजय को साथ साल बाद घर की दहलीच पर देखकर उसके माता पता की खुशी का ठिकाना नहीं रहा पुलिस ने बताया कि घर से लापता होने के बाद अजय भटकता हुआ बाराबांकी पहुंच गया था और वहां पर एक अपराधिक मामले में उसे जेल हो गई थी कोरोना के बड़ते संक्रमन को देखते हुए जब कोट ने कुछ कैदियों को पेरोल पर रहा किया तो सूची में अजय कुमार का भी नाम था ऐसे में जेल से छूपने के बाद यूपी पुलिस उसे ले कर सीधे छपरा पहुंची और उसे परिवार से मिला दिया अब उसके परिवार के साथ ही गाउं की भी खुशी का ठिकाना नहीं है नूस्टेस